एक योग जो सदियों से चलती आ रही है, the complete योग. Let's see the process of Surya Namaskar in this special episode of Surya Namaskar. हलो दोस्तों, एक बार फिर मैं Dr. Jain के साथ आप सब के लिए वापिस आ गई हूँ. और आज हम सर से बात करते हैं कि वो आज हमारे लिए कौन सानेया चालेंज लेकिया है. हलो सर, वेल्कम तो दो शोओ वांस अगैन. नमस्का. तो सर, आज बताएए, आज आप हमारे लिए क्या अनलॉक करने वाले हैं? आज मैं हमारी प्राचीन योग प्रणाली का सबसे महत्वपूर्ण जो आसन है, सurya Namaskar, उसके बारे मैं आपको बताना चाहूँगा. आज मैं हमारे उस प्रचंड शक्ती के स्रोत्र सूर्य देव को नमस्कार करते हुए आपको योग का ही आसन बताना चाहता हूँ. सूर्य देवता के इतने हमारे उपर उपकार है, सब कुछ हमारा उसी से बना है, सब कुछ जो हमें मिलता है सूर्य से ही मिलता है, तो हम उसको बारम बार नमस्कार करते हैं और नमस्कार भी हम योग मुद्रा में करते हैं, योग के बारा आसनों के माध्यम से करते हैं और उस नमस्कार के द्वारा हम एक तरह से अपने उस परम शक्तिमान सूर्य देवता को अपना आभार व्यक्त करते हैं सूर्य नमस्कार हमारे भारती योग का सबसे प्रमुख आसन है कहा जाता है कि इसमें सभी आसनों का समावेश आ जाता है आप अकर अकेले सुर्य नमशकार को भी करते हैं तो आपको संपूर्ण लाप आपके शरीर से प्राप्त होता है आपके शरीर के जितने टाक्सिन है वो सब बाहर निकलने लगते हैं आपके शरीर के जितने अंग हैं, वो सब सुचारू काम करना शुलू कर देते हैं. सब लोग क्या डरते हासल में, कि भाहिए हम योगा बराबर करनी पा रहा हैं, हम जुक नहीं पा रहा हैं, हम सूर्य नमस्कार केसे करें जब हमारा पाउन तक हाथ नहीं पहुंच रहा हैं जुकने पर, मेरा प्रयास और मेरा चेलेंज यही है कि जितना बने उतना करिये, आप आपको over stressing नहीं करना है, आपको योगा चारे नहीं बनना है, आपको किसी भी तरह का tension नहीं लेना है, जितना बने करिये, एक बार करते बने, एक बार करिये, एक बार भी नहीं बने, आधी बार करते बने, आधी बार करिये, बस छोड़िये मत, धीले धीले आपकी सभी क्रि क suppress talks you इन posição कोशिए कोषिज करना बस जितना बने कर यहां सुर्भ नमशकार करने में या योगा के कऊव भी आसन करने में एक स答नी मुख्य रखनी चाहिए कि जब भी आप सामने की तरफ जुकते हैं तो सांस को बाहर निकालेंगे और जब भी आप पीछे की तरफ जुखते हैं तो सांस को अंदर देशेंगे बस ये सावधानी रखते हुए आप करिए जितना बने उतना करिए और एक एक स्टेप आगे बढ़ते जाएए आप करने लगेंगे सफिशेंट लाब मिलने लगेगा आप नीरोगी रहेंगे सूरे नमशकार करने के लिए आपको प्राथा काल का समय उप्युकत रहेगा भरे पेट कभी इसको नहीं करना चाहिए या नाश्ता करके भी नहीं करना चाहिए तो मेरे हिसाब से प्राता काल उठके आपको अगर पानी पीना है, दो से तीन गिलास पानी पीकर इस सूरे नमशकार को आप कर सकते हैं अगर कोई किसी कारां से सुबह के समय नहीं कर पाता है, तो खाने के कम से कम दो से तीन घंटे बाद उसको सूरे नमशकार करना चाहिए Thank you so much sir, आपके ये valuable tips life के लिए इतने important हैं और आप इतना contribute कर रहे हो mankind के लिए, हम आपके बहुत अभारी हैं इस बात के, नमसकार Namaskar